तो एक प्रीस्ट है विलन तो क्या हिंदू सारे संथ समाझ को विलन कहने की कोशिशक्रीग गई ओर ऑस हमारी सुक्ष है तो क्यों हम यह सिंदम तु के बाट या शोले के भाग ऐसे वाब नहीं उठा cia कि आप तो देखिया हिंदू को टार्गेट करành तो आज कि won Training आज हम ये क्यों नहीं कह रहे हैं, कि ये फिल्म टेररिस्टों के अगेंस है, तो लेट अपलाइव द फिल्म, रादर देन तॉप लृट नहीं जाल के लिए क्योंकि हमने बाते हमाध्य कि बहुत के रखी है, कि हम किसी भी धर्म, किसी भी कम्यूनिटी, किसी के भी अगेंस नहीं है, हम सिर्फ और सिर्फ उन पर्पेट्रिटर्स के अगेंस्ट हैं, और उनी को हमने दिखाया है, that is what this film is about, this film is about these girls, this film is about those three girls, who lives were destroyed, उनकी जिन्दनी बर्बाद होगे, यह उनके लिए है, बाकी सब हमारे अपने तरीके हैं, ना अगरी करने के, that's most welcome in democracy, everybody has a right to disagree, but सवाल क्या है, कि हम कभी यह सवाल नहीं उठाते हैं, किसी और फिल्म में आपने यह सवाल उठाया, हर फिल्म का विलन, किसी ना किसी भी निचन से तो बिलॉग करता ही है, आपने कितनी बार यह सवाल उठाये, लेकिन आज यह सवाल क्यों उठा रहे, हम गड़कियों की और क्यों नहीं देख रहे हैं, that is a bigger question, जो हम सब को जवाब देरा चाहिए. Hi everyone, can I change this sign? Hi, no panic mask. Film की कानी अच्छी रखी, सब को फिल्म अच्छी रखी, मेरा सवाग है है कि यह फिल्म की कानी ज्यादा कर आएसाइस और टेरिरिजम पर है, आज जब आपनी जो आक्टिविकी रखिये, इंसे हमें इंट्डिउस कराया है, आपने उन लोगों को सामनी क्यों नहीं कराया है, या ना नहीं सकते या नहीं पाये है, जो आक्टिविकी आएसाइस और टेरिरिजम का शिकार गो चुकी है. उसमें ऐसा है कि हम उन तक पहुंच नहीं सकते, जिस लड़की काहनी, शाली नी, वो अफ़दारिस्तान की जेल में है, और निमा का टेस्टिमोनी हमने फिर्म के एंड में रखा है, गिताजली के माबाब का टेस्टिमोनियल भी हमने रखा है, लेकिन वो लड़कियां जो कहीं चली गई हैं, उन तक पहुंचना हमारे हमारी वीच के बाहर है, मैं एक पॉइंट एड करू, हमारी उद्धिश्य यह था कि कोई एक एग्जिमिशन करके लड़कियों के दिखाने की कोई इलादा नहीं था, यहां पे कुछ लिए कहानी बोलने की कोश्च की, गितांजली की जो माबाप की जो अपने फिल्म की एंट में देखे हैं, वो माबाप भी आना चाहते थे, हमें सपोर्ट करने के लिए, लेकिन वो लोग ऐसे दूरी में रहते हैं, उसके लिए आज भी हम क्या भोलेंगे अलग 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 दुनिया की जगा से पेपर भेज रहें, प्रूफ, आज भी एक प्रूफ आया कि 42,000 लड़कियों को ISIS ने इंप्रेग्नेंट की है, आज आज आया है, मतलब पाइनियर नी यॉर्क करके कोई मैगेजिन से, जो बात यह नहीं है, कि हमने कोई celebration करना था, कोई show exhibition करना था, हमें तीन प्यारी बच्ची की कहानी बोलना था, और वो कहानी हमने बोले, और उस कहानी के थ्रूफ, एक बहुत बढ़ा इशू को हम target की, इस भूण हो जाएगा, आप सुन नहीं पाएगे स्रिक, आसू बचेगा आपकी, इराटी खतम हो जाएगा, साब पूर जाएगा, अगर शुतिए आपने कहानी बोले, चित्रा आपने कहानी बोले, तो बात यह है, मुझे दूख इस बात की हुई, कि हमारी देश में आज भी अगर गरीट को रोटी देने की बात करें ना तो कोई सवाल ठाएगा इसका कोई जरूर कोई उतिष्च्छा है कि बोडिक को रोटी दे रहा है। हमारी मन को इन तीनों बच्छी की जो हमारी फिल्मे दिया यहां पर जो चप्रिस नार की बैटी है इनकी दर्ड किसी को रचर नहीं आते है यांके हमारी पोलेटिकल मन शामन में आता है कुचिस वच्छ बेली पेंडस Hi, this is Mohler from the einzelnes of India. I'd like to know about these 7000 women that the ashram is saying that they have debrainwashed or de-doctrinated. How do you determine that they were doing something which is anti-national or anti-human? Are there any police records? How do you determine and how do you find these girls? कि अरन्वा जिसा पार्ण एंड पारि के लिदू रिष्टा जिए क्या मत वित खिलू सिर्ट मिलेजम। इस अिसे कि अजाल जूए लिधिए लुट इस ऑंड जूर फिल्या रिज ऑंडाटिस्टों बुटते हैं और प्रो किष्टन ही अग्योंति है है तो क्या भी आ रेमeseं, हैं पेकल स्फूर Cyrus? मुर्ट, क्या है ज्लीकूल और झाथिता भी एकलत भी की आपित बहूए लाट जिस लेपलेट पना censorship एक कि अगडि जुकोलّ कर समनाace फॉलफ सिर्फ डिला है or they were so brainwashed into a different ideology or state of mind due to a certain particular ideology that their pattern of interactions with their family, pattern of interactions with their close ones had changed so much that they had become averse to their own families. They wanted to leave their families, they wanted to disassociate from their friends and near and dear ones and wanted to, they were inclined or sympathizing with the anti-national, anti-human trend which is what the parents or their close leaders noticed and that was when they intervened and they brought them to Ashawadhyaya Samajan where we were able to debate with them based on, we were able to give them counselling, intellectual, ideological counselling and bring them back. So if you ask for records, 7000 people, we have the data but then there is no evidence otherwise because these people who have come back or have been affected, they don't speak up about it or their families don't want to reveal their identities because of the political scenario or because of the concern for the safety of their lives. People don't come out and speak about it. That's the reason there's no evidence. It's like Neema Matthew's character depicts in the movie and the policeman is asking for proof. Where is the proof? So this is why we don't have proof. People don't come up and talk about it. About the diversity of the state, the film actually wants to maintain the diversity and just want to expose the bad apples. So if exposing terrorism is going to affect the diversity, if that's what your conclusion is, then I don't agree with it. I believe that when you expose the bad elements, the rest of the communities can come together and live a better life together. Hello, sir. State, this is Venomul from First Coast. I had a question for Sudikto and Bipul. My question is, before you made the Kerala story, were you both aware about the atrocities that were being committed against these women? And secondly, Kerala has the highest literacy rate in India. So for the ISIS to be able to successfully brainwash as many as 32,000 women, was it an appalling favour for the two of you? Do I need to tell you about 32,000? Already we discussed. I think you heard the answer. Right? Right? No, I want to tell you about 32,000. I mean, Kerala's highest literacy rate is the highest literacy rate. So how can the incidence of Kerala in Kerala can happen in Kerala? In Kerala, two Kerala exist. I mean, I don't think any of your people are wrongly, at the time of our release, a journalist woman called me to take me and I said to take me an interview. I want to tell you, if you go to Kerala and wherever the country comes, they will go to Kerala, wherever the country comes, wherever the country comes, we will go to Kerala. they will go to Kerala. इन सबसे मिली कसरवोर कोई कोर यह सब जगा पर अकेली खुनी और वहां से रिपोर्ट लेके आए वो उस कर्वर्शन सेंटर में गए जहां पर इन लोगों को कर्वर्ट रिया गया था तो मेरी कहरे का मतलब है किराला दो एक्षिस्ट करता है एक किराला जो पिक्चर पुश कर्ट जैसे हैं बैग वाटर खुब सुरत लाइंस के कलरी बट्टू और डान्स मार्शलाट भाती क्या नहीं नौ बतलब सब कुछ दिता है जो दुनिया भर ने जानते और एक किराला जो बसता है तो नौटन पार्ट अक किराला है महलापुरम कसर गोड कोई कोर जो साउं कर्ट अगर की मैंगलोर के साथ जूड़ते हैं इंक्लूडिंग मैंगलोर यह एक टेरर नेटवर्क की हाप है यहां से जितने कहानियां आपको सुनेंगे जितना जाननी का पाएंगे यह ताब आपको पता चलेगा कि हायस्ट लिटरेसी रेट इन दा हुमन इंडेक्स दा और इसके लिए हमारे साथ बहस की जगा अगर हम आपकी मन में एक्च्वली और गरी कोई कोई को वहां से रिपोर्ट के लिए तो पता चलेगा कि इस कहानी की सच्चा ही कहा चुकी हुए एक और आपको बात मैं बताना चाहता हूं CNN International की डॉक्यूमेंट्री है जहां पर के कुछ गाउं में शरिया लौ एक्जिस्ट करता है उसकी पूरी डॉक्यूमेंट्री है आपको डॉक्यूमेंट्री जरूर देखनी चाहिए और यह वह पड़े सब्सक्राइब कर रहे हैं जहां पर गाउं के गाउं शरिया लौ से चलते हैं और CNN, IBM के उन जर्न, CNN के उन जर्नलिस्तों को कितना ओपोजिशन उस गाउं में वह सब डॉक्यूमेंट्री में उन्होंने दिखाया है तो देनिस अलॉट अलॉट आउट देर हमसे देखना नह से पहले मुझे भी बहुत कुछ नहीं पता था अब मैं कुछ थुड़ा बहुत जाले जालता हूं इसलिए मैं कॉंपिदेंस से कह सकता हूं कि कि मैंने बहुत कुछ देखा, मैंने बहुत कुछ एक्स्पीरियंस किया। You wanted to add to that, please. There is definitely documentation in terms of people who, there are about cases who have gone from Kerala, joined the IAS. The most recent is that of a news disclosed by the Chief Minister of Kerala, Shri Pranright Vijay himself. It was about Praju who converted as Muhammad Amir. This is a news from Barusheri, I am just quoting the news. Praju's wife, a native of Barusheri, learnt about the whereabouts of her husband who fled 8 years ago after Chief Minister Pinaray Vijay's statement in a press conference. Pinaray Vijay, who was speaking in the context of narcotic jihad, had revealed that Praju, a resident of the Rutiad Barusheri, was included in the list of Malayalis who joined the IAS. Praju, Muhammad Amir.